नमस्कार दोस्तों T20 world cup की शुरुआत हो चुकी है और सुपर 12 का दूसरा मुकाबला खेला गया डिफेंडिंग चैंपियन वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच। और क्या मुकाबला देखने को मिला दोस्तों, उम्मीद तो बहुत थी इस मुकाबले से कि हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को मिलेगा, क्योंकि जहां वेस्ट इंडीज की टीम खड़ी होती है वहां चौके और छक्कों की बारिश तो तय होती है, लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिला दोस्तों। आपको बता दूं कि टॉस हार कर पहले वेस्ट इंडीज बल्लेबाजी करती है और केवल 55 रन पे ऑल आउट हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, केवल 55 रन, एक बल्लेबाज जो दहाई का आंकड़ा पार करते हैं पूरी टीम में, क्रिस गेल, वो भी सर्वाधिक 13 रन बनाते हैं और कोई भी बल्लेबाज दहाई का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाता। और पूरी वेस्ट इंडीज टीम से बेहद ही शर्मनाक प्रदर्शन हमें देखने को मिला। इंग्लैंड के गेंदबाजों की बात करूं तो आदिल रशीद को सबसे ज़्यादा चार विकेट मिले। इंग्लैंड के सामने भले ही लक्ष्य छोटा था दोस्तों, लेकिन ऐसा नहीं था ये आसान होने नहीं दिया वेस्ट इंडीज टीम ने। उन्होंने भी लगातार स्ट्रगल करने दिया उनको और लगातार अंतराल के बाद विकेट झटकते रहे। उनको छप्पन रन के स्कोर को चेज करने में भी अपने चार विकेट गंवाने पड़े। जी हाँ दोस्तों, चार विकेट इंग्लैंड ने गवा के नौवें ओवर में छप्पन रन का टोटल हासिल कर लिया और इसी के साथ इस वर्ल्ड कप में इंग्लैंड ने अपना पहला मुकाबला छः विकेट से जीतने में कामयाबी पाई। मोइन अली को दोस्तों उनकी शानदार और किफ़ायती गेंदबाजी के लिए मैन ऑफ the match चुना गया।